नमस्कार, News@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज की हेडलाइंस। 22 March को मना BIHAR DIWAS. 22 March को जारी हुई थी अधिसूचना, लैंड लॉक्ड राज्य है बिहार। कैपिटल पनिशमेंट पर फिर होगी चर्चा, सुप्रीम कोर्ट ने लिस्ट किया केस, मौत की सजा में मानवता बरकरार रखने पर होगी बहस। KAIBUL LAMJAO के संरक्षण को लेकर केंद्र का आदेश, लोकटक झील में स्थित है पार्क, संगाई हिरण की मौजूदगी के लिए प्रसिद्ध। खबरों की शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं कि StudyIQ IAS Hindi की टीम ने अब हिंदी माध्यम में तीसरा LIVE Foundation BATCH शुरू किया है। ये बैच 3 अप्रैल से शुरू होगी शाम में 6 बजे। इस कोर्स में छूट हासिल करने के लिए आप अमृत लाइव कोड का प्रयोग कर सकते हैं। इससे ये कोर्स आपको अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में हासिल होगा। कोर्स में प्रतिदिन ढाई से तीन घंटे की नियमित कक्षाएं हैं, हैंड रिटन नोट्स, पीडीएफ, मुख्य परीक्षा के लिए उत्तर लेखन कार्यक्रम सहित अन्य बहुत से उपयोगी फीचर्स मिलेंगे। जानकारी अगर चाहिए कोर्स की तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक कर सकते हैं। चलिए खबर शुरू करें। 22 March को BIHAR DIWAS के तौर पर मनाया जाता है। दरअसल 22 March 1912 को उड़ीसा सहित बिहार प्रांत गठित करने की अधिसूचना जारी की गई थी। 22 March 1912 को बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार अलग हुआ था। यही वजह है कि 22 March को BIHAR DIWAS के रूप में चुना गया। हर साल बिहार राज्य के गठन के प्रतीक के तौर पर 22 March को BIHAR DIWAS मनाया जाता है। 1 अप्रैल 1936 से बिहार और ओडिशा दोनों अलग राज्य बने। बिहार अपने वर्तमान स्वरूप में साल 2000 में 15 नवंबर को आया। 15 नवंबर को बिहार के लगभग 46% क्षेत्रफल को अलग करके झारखंड राज्य बनाया गया। बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह थे। श्री कृष्ण सिंह का जन्म बिहार के मुंगेर जिले में हुआ था। उनको श्री बाबू या बिहार केसरी के नाम से भी जानते थे। श्री कृष्ण सिंह पेशे से वकील थे। उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ आज़ादी के आंदोलन में भी हिस्सा लिया था। आपको बता दें कि भारत के पूर्वी क्षेत्र में स्थित बिहार एक लैंड लॉक्ड राज्य है। बिहार उत्तर में नेपाल से अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। बिहार और नेपाल के बीच सात सौ उनतीस किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। नेपाल से बिहार के पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज जिले सीमा साझा करते हैं। बिहार दक्षिण में झारखंड, पूर्व में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश से घिरा है। करमनाशा नदी उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच सीमा बनाती है। बिहार प्राचीन काल से बौद्ध और जैन धर्म के केंद्र के तौर पर प्रसिद्ध है। बुद्ध और महावीर दोनों की कर्मभूमि बिहार ही रही है। पटना साहिब को हरमिंदर साहिब गुरुद्वारे के लिए जाना जाता है। यह जगह सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के जन्मस्थली के तौर पर सिखों के लिए पवित्र स्थान है।
सुप्रीम कोर्ट ने कैपिटल पनिशमेंट के दौरान दी जाने वाली फांसी की सजा पर विचार करने के लिए केस को लिस्ट किया है। कोर्ट इस बहस पर विचार करेगा कि क्या मौत की सजा में हैंगिंग यानी फांसी पर लटकाए जाने के अलावा कोई और मानवीय और गरिमापूर्ण विकल्प हो सकता है। गौरतलब है कि साल 2017 में इस मामले में एक पीआईएल दायर की गई थी। पीआईएल में CrPC की धारा तीन सौ चौवन पाँच को चुनौती दी गई थी। इस धारा के मुताबिक जब किसी व्यक्ति को मौत की सजा सुनाई जाती है तो सजा देने के लिए उसे तब तक गले से फांसी पर लटकाया जाए जब तक वह मर ना जाए। पीआईएल में इसी प्रावधान को लेकर विरोध जताया गया था। एक व्यक्ति जिसे मौत की सजा सुनाई गई है उसे फांसी पर लटकाए जाने का कष्ट नहीं देना चाहिए। इसका कोई और मानवीय विकल्प खोजा जा सकता है। तब केंद्र सरकार ने वर्तमान कानून को डिफेंड किया था। फांसी को ही मौत की सजा के लिए व्यावहारिक विकल्प बताया गया था। हालांकि अब कोर्ट ने तकरीबन पांच साल बाद इस केस को लिस्ट किया है। इस मामले में बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज्य केस भी अहम है। इसमें सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने चार एक की रूलिंग से डेथ सेंटेंस की संवैधानिकता को बरकरार रखा था। साल 2003 में विधि आयोग ने अपनी रिपोर्ट में CrPC की धारा तीन सौ चौवन पाँच में बदलाव की बात कही थी। साथ ही मौत की सजा के लिए घातक इंजेक्शन की सिफारिश की थी। एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक दुनिया में 55 देश ऐसे हैं जहां मौत की सजा दी जाती है। इनमें भी फांसी द्वारा मौत की सजा सबसे प्रचलित तरीका है। कुछ देशों में अन्य तरीके भी अपनाए जाते हैं। यूएसए में घातक इंजेक्शन और इलेक्ट्रोक्यूशन यानी करंट के द्वारा मौत की सजा जैसे तरीके अपनाए जाते हैं। चीन में फायरिंग दस्ते द्वारा मौत तो सऊदी अरब में सिर को धड़ से अलग करके मौत की सजा दी जाती है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने मणिपुर सरकार को KAIBUL LAMJAO NATIONAL PARK और लोकटक झील के संरक्षण के लिए पर्याप्त कदम उठाने का निर्देश दिया है। KAIBUL LAMJAO NATIONAL PARK Loktak झील के दक्षिण पश्चिम भाग में स्थित है। यह दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ पार्क है। मणिपुर के बिशनपुर जिले में स्थित ये पार्क अपने ब्रो एंटलर डियर यानी संगाई हिरण के लिए प्रसिद्ध है। इन्हें डांसिंग डियर ऑफ मणिपुर के नाम से भी जानते हैं। लोकटक झील अपने यूनिक इकोसिस्टम फुमडी के लिए भी जाना जाता है। फुमडी मणिपुरी भाषा का एक शब्द है। ये मिट्टी, पेड़ पौधों और जैविक पदार्थों से मिलकर बनते हैं। ये जमीन की तरह कठोर होते हैं और झील पर तैरते रहते हैं। फुमडी KAIBUL LAMJAO NATIONAL PARK के बड़े हिस्से को कवर करते हैं। ये समृद्ध जैव विविधता को प्रदर्शित करते हैं। लोकटक झील भारत के उत्तर पूर्व हिस्से में स्थित ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है। वर्तमान में भारत से मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में केवलादेव नेशनल पार्क, राजस्थान और मणिपुर की लोकटक झील शामिल है। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड रामसर कन्वेंशन के तहत एक ऐसा रजिस्टर है जिसमें उन वेटलैंड्स का जिक्र होता है जिनकी इकोलॉजी में किसी तकनीकी विकास, प्रदूषण और मानवीय हस्तक्षेप के चलते परिवर्तन हो गया है या हो रहा है या फिर होने की संभावना है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2015 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करते हैं।
सवाल पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह फ्लोटिंग वनस्पति से युक्त स्वैम्प होने के कारण समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है? Bhitarkanika national park, KAIBUL LAMJAO national park, Keoladeo Ghana national park या फिर सुल्तानपुर नेशनल पार्क। और सही जवाब था इसका ऑप्शन बी। दुनिया भर में 22 March को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इस साल की theme accelerating the change to solve the water and sanitation crisis रखी गई है। 22 से 24 March के बीच न्यूयॉर्क में यूएन 2023 वाटर कॉन्फ्रेंस भी आयोजित की जा रही है। ये यूएन की जल पर आयोजित पहली कॉन्फ्रेंस है। इसकी मेजबानी ताजिकिस्तान और नीदरलैंड द्वारा की जा रही है। इसका मकसद एक मजबूत वाटर एक्शन एजेंडा तैयार करना है। कॉन्फ्रेंस से पहले UN world water development report 2023 जारी की गई है। रिपोर्ट पानी को लेकर एक ऐसी तस्वीर पेश करती है जिससे पता चलता है कि सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने में अभी हम कितने बड़े अंतराल पर हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के 26 परसेंट आबादी के पास साफ पीने के पानी की पहुंच नहीं है। वहीं 46 परसेंट आबादी मूलभूत साफ सफाई से वंचित है। रिपोर्ट में जल प्रदूषण का मुख्य कारण अनट्रीटेड वेस्ट वाटर को बताया गया। वैश्विक स्तर पर 80 परसेंट वेस्ट वाटर को बिना किसी ट्रीटमेंट के पर्यावरण में वापस छोड़ दिया जाता है। विकासशील देशों में ये आंकड़ा निन्यानवे परसेंट के करीब है। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल, KAIBUL LAMJAO NATIONAL PARK Bharat के किस हिस्से में स्थित है? दक्षिण भारत, उत्तर भारत, उत्तर पूर्व भारत या फिर पश्चिमी भारत? अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बिहार एक लैंडलॉक्ड राज्य है। फुमडी एक विशेष प्रकार का इकोसिस्टम है। संगाई हिरण KAIBUL LAMJAO NATIONAL PARK में पाए जाते हैं। सही कथनों को चुनना है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर एक दो और तीन। आइए जल्दी से देखें पिछले बुलेटिन पर आधारित सवाल। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिनलैंड को रिपोर्ट में पहला स्थान हासिल हुआ है। भारत को रिपोर्ट में 136वीं रैंक हासिल हुई है। इसे United Nations Sustainable Development Solution Network के द्वारा जारी किया जाता है। सही कथन या कथनों को चुनना था, केवल एक, केवल दो, एक और दो या फिर केवल एक और तीन। सही विकल्प है केवल एक और तीन। भारत को वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में 126वीं रैंक हासिल हुई है। अगला सवाल पूछा गया था, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का संबंध है आईएमएफ से, विश्व बैंक से, आरबीआई से या फिर डब्ल्यूटीओ से। सही जवाब है ऑप्शन ए यानी आईएमएफ। तो आज पूछे गए सवालों का जवाब जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए। मुझे उम्मीद है कि इस पहल से आपकी परीक्षा की तैयारी और बेहतर होगी। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।